नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel GK QuizYRonak में। दोस्तों इस वीडियो में अपन राजस्थान का पशुधन बिल्कुल शानदार ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। इस वीडियो में अपन बकरी वंश की प्रमुख नस्लें और उनकी संपूर्ण जानकारी ट्रिक के माध्यम से देखेंगे। ये इस टॉपिक का Part-4 है। इससे पहले अपन Part-3 बना चुके हैं, जिसके अंदर अपन गाय वंश, भैंस वंश और भेड़ वंश की हम संपूर्ण जानकारी ट्रिक के माध्यम से देख चुके हैं। अगर जिसने वाली वीडियोस नहीं देखी देख लेना, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आइए दोस्तों बिना देरी करे वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले अपन बकरी वंश की प्रमुख नस्लों को याद करने की ट्रिक देखते हैं। बकरी वंश की प्रमुख नस्लों को याद करने की बिल्कुल शानदार ट्रिक मैंने बनाई है आपको, और उसी ट्रिक के अंदर आपको ऐसा शब्द मिल जाएगा जिससे अनुसार आपको ये ध्यान रहेगा कि आपने ये ट्रिक किस वंश की ट्रिक के अंदर याद करी थी। जैसे कि आपको बकरी वंश की ट्रिक याद रखनी है तो आपको एक छोटी सी ट्रिक याद रखनी है, मतलब कि मानो एक बार बार एक अन्य आपकी मौसी जिनका नाम है जमुना मौसी, मौसी का नाम क्या है जमुना मौसी, तो वो क्या करती है बार बार पर्वत पर जाती है, वो क्या बहुत खूंखार है, तो वो क्या करती है लहू का क्या बना के खाती है, लहू को खाती है। तो ये आपकी ट्रिक है कि बार बार पर्वत पर जाकर जमुना मौसी लहू बनाकर खाती है। बस आप ऐसी ट्रिक बोलो, बिल्कुल ईजी, आपको एक बार बोल लिया आप कभी नहीं बोलोगे कि बार बार पर्वत पर जाकर जमुना मौसी क्या खाती है, लहू बनाकर खाती है। बिल्कुल ईजी है, बार बार पर्वत पर जाकर जमुना मौसी लहू बनाकर खाती है। अगर आपने एक बार लिख भी लिया कॉपी में तब भी आप नहीं बोलोगे, क्योंकि आपने चारों ट्रिक बनाई है, चारों ट्रिक बिल्कुल शानदार बनाई है। बार बार पर्वत पर जाकर जमुना मौसी क्या खाती है, लहू बनाकर खाती है। आइए अपन देखते हैं इनसे कौन कौन सी नकलें निकलती है। बार बार से आपको ध्यान रहेगा बारबारी नस्ल, कौन से बार बार से आपको क्या ध्यान रहेगा बारबारी नस्ल, ठीक है। पर्वत पर से आपको ध्यान रहेगा पर्वतसर नागौर, ठीक है। जाकर से आपको ध्यान रखना जखराना, जखराना और जाकर सेम रिलेटेड हो, जाकर जखर तो जखराना, ठीक है। जमुना से आपको ध्यान रखना जमुनापरी, और माँ से हो जाए मासी से आपको निकलना मारवाड़ी, और सी से हो जाएगा सिरोही नस्ल। मासी में तो दो निकलेगी मारवाड़ी और सिरोही नस्ल, ठीक है। लहू से आपको ध्यान रखना लोही नस्ल, ठीक है। और बनाकर से आपको ध्यान रहेगा ये कि बकरी नस्ल की ट्रिक है, बनाकर में से अगर आप ना निकाल दोगे तो आपको क्या निकलेगा, बकरी निकल जाएगा ना। तो इसी तरीके से आपको बनाकर से ध्यान रखना ये बकरी नस्ल की ट्रिक है। खाती से हो जाएगा शेखावटी, खाती शेखावटी, खाती शेखावटी। तो इसके इसी हिसाब से अपनी ये बिल्कुल इजी ट्रिक है। बार बार पर्वत पर जाकर जमुना मौसी क्या खाती है, लहू बनाकर खाती है। बार बार से बरबरी, पर्वत पर से हो जाएगा पर्वतसर नागौर वाली नस्ल, जाकर से हो जाएगा जखराना नस्ल, जमुना से हो जाएगा जमुनापरी नस्ल। मासी के अंदर दो, एक तो मारवाड़ी और एक सिरोही नस्ल। लहू से हो जाएगा लोही नस्ल, बनाकर से आपको ध्यान रहेगा बकरी वंश की ट्रिक है, और खाती से शेखावटी नस्ल की ट्रिक हो जाएगी। आइए अपन देखते हैं इनके बारे में एक एक। और उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ केंद्रीय बकरी अनुसंधान केंद्र, केंद्रीय बकरी अनुसंधान केंद्र का है अविका नगर टोंक में है। और देखो वैसे ही बताया आपको मैंने ये एक बताया था अपने राष्ट्रीय भेड़ अनुसंधान प्रजनन एवं अनुसंधान संस्थान कहाँ पढ़ा था, अविका नगर टोंक में पढ़ा था, क्योंकि अपन भेड़ बकरी साथ में बोलते हैं, साथ में बोला जाता भेड़ बकरी, तो दोनों का है अविका नगर टोंक में। आप इस तरह के साथ ध्यान रख लेना, और मैं इनके अलग से ट्रिक भी बनाऊंगा प्रमुख प्रजनन संस्थान पशुधन से रिलेटेड, तो आप वाली ट्रिक भी देख लेना। आइए अपन देखते हैं दोस्तों इनकी एक एक नस्ल के बारे में।
सबसे पहले अपन बारबरी नस्ल के बारे में जानते हैं। बारबरी नस्ल की जो भेड़ होती है, जो कहते हैं बकरी होती है, वो सर्वाधिक सुंदर नस्ल होती है। बारबरी नस्ल की जो बकरी है वो सब बकरी की सब सर्वाधिक सुंदर, मतलब कि बहुत सुंदर नस्ल है बकरी की, ठीक है। अगर आप इस बात को कैसे ध्यान रखोगे, चलो मैं आपको Tricks इसके बाद में बताऊंगा। सर्वाधिक प्रजनन क्षमता वाली बकरी है ये, सर्वाधिक प्रजनन क्षमता भी इसी बकरी की मानी जाती है। अब राजस्थान में ये कब आई जाती है? राजस्थान में ये अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर और कुछ मात्रा में मतलब कि सवाई माधोपुर और बांसवाड़ा इस वाले क्षेत्र में भी पाई जाती है। अब सबसे पहले मैं आपको बता दूं बारबरी, बारबरी को आपको पढ़ना बार बार, बारबरी यानी बार बार। बार बार कहाँ जाती है ये, कहाँ जाती है? ब्यूटी पार्लर जाती है। बार बार कहाँ जाती है? ब्यूटी पार्लर जाती है। इसलिए क्या होगी, सुंदर, सबसे सुंदर हो गई। बार बार देखते हैं आपके दिमाग में से डायरेक्ट क्लिक होगा, बार बार कहाँ जाती है? ब्यूटी पार्लर जाती है, इसलिए क्या हो गई ये सुंदर हो गई, ठीक है। और जो सुंदर होगी उसके साथ प्रजनन क्षमता तो सर्वाधिक होगी, तो सर्वाधिक प्रजनन क्षमता वाली बकरी है। अब राजस्थान में इसको कैसे ध्यान रखना है? अब राजस्थान में कहाँ पाई जाती है? अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर और सवाई माधोपुर, बांसवाड़ा के कुछ क्षेत्रों में पाई जाती है। अब इसको कैसे ध्यान रखोगे? बार बार क्या होता है राज-, भारत में क्या होता है, बार बार बारिश आती है, बार बार सड़क भर जाती है बारिश से, तो बार बार सड़क भर जाती है। आपको ये Trick ध्यान रखनी है, बार बार सड़क भर जाती है। और आप इसको ऐसे भी ध्यान रख सकते हो, बार बार अगर ये बकरी कहाँ जाती है, ब्यूटी पार्लर जाती है, तो किससे जाती है? सड़क से जाती है। अगर आप ऐसे भी ध्यान रख सकते हो। अब देखो इससे कौन कौन से जिले निकलेंगे निकलेंगे बार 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 से आपको ध्यान रखना, बारबरी नस्ल की बात हो रही है। एस से हो जाएगा सवाई माधोपुर, ए से अलवर, डी से धौलपुर, के से करौली, भर से हो जाएगा भरतपुर। आगे पांचों जिले इसके अंदर सवाई माधोपुर, अलवर, धौलपुर, करौली और भरतपुर जिला। कोई दिक्कत नहीं। आइए अपन नेक्स्ट नस्ल के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट नस्ल है अपनी पर्वतसरी नस्ल, जो कि नागौर की सबको पता ही है, ठीक है। अब इसका निर्माण कैसे हुआ, ये ना ये नस्ल, ये हरियाणा की एक नस्ल है बकरी की जिसका नाम है बीटल, और एक सिरोही नस्ल है अपनी बकरी के अंदर अपन आगे पढ़ेंगे। उन नस्ल का क्या मिश्रण है, अगर आपको मैं Tricks इससे मैप से बताऊं तो देखो ये क्या नागौर है, ऊपर क्या हरियाणा, नीचे क्या सिरोही, तो इन दोनों के बीच में कौन सी बन गई, नागौरी नस्ल बन गई। तो आप इसको ऐसे ध्यान रखना, हरियाणा की बीटल और सिरोही की नस्ल का निर्माण मिश्रण से कौन सी नस्ल बनी है, नागौरी नस्ल बनी है, ठीक है। ये किससे, तो एक तो हरियाणा की बीटल और सिरोही नस्ल से बनी है। और राजस्थान में ये कहाँ पाई जाती है, राजस्थान में ये पाई जाती है जयपुर में, अजमेर में और नागौर और टोंक वाले क्षेत्र में ये सर्वाधिक रूप से पाई जाती है, ठीक है। अगर अपन ये राजस्थान में कहाँ कहाँ पाई जाती है, अगर इसकी Trick देखें तो मानो पर्वत, अगर मानो आप कभी पहाड़ के ऊपर चढ़े होंगे तो आपको होता है आपको कितनी ठंडी ठंडी हवा आती है पहाड़ के ऊपर, मतलब ऊंचाई पे तो सर्वाधिक ठंडी हवा आती है, ठंडी ठंडी भी होती है, तो आपको ऐसा लगता है जैसे जन्नत में आ गए। तो पर्वत पर क्या लगता है जैसे जन्नत में आ गए, पर्वत पर क्या लगता है जैसे जन्नत में आ गए। अब देखो इनसे कौन कौन से जिले निकलेंगे, जैसे जैसे हो जाएगा जयपुर, ए से अजमेर, नागौर और टोंक, जयपुर अजमेर, एन से नागौर और टी से टोंक। तो पर्वत पर क्या लगता है जन्नत जैसा लगता है, तो इन्हीं जिलों में ये क्या पाई जाती है, पर्वतसरी नस्ल पाई जाती है। जन्नत से क्या हो जाए जयपुर, अजमेर, नागौर और टोंक, कोई दिक्कत नहीं आई। आइए अपन नेक्स्ट नस्ल के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट नस्ल है अपनी जखराना, जिसको अलवरी नस्ल के नाम से भी जाना जाता है। ये बकरी की सर्वश्रेष्ठ नस्ल है। क्या है? बकरी की सर्वश्रेष्ठ नस्ल है। अब आप इसको कैसे ध्यान रखोगे, जखराना को आपको पकड़ना नखराना से, नखरे नखरे, जखराना से नखरे। अब जो बकरी सबसे ज़्यादा नखरे करती है उसको क्या बना दिया अपन ने, सर्वश्रेष्ठ नखरे, सर्वश्रेष्ठ नस्ल बना दिया।
ये सर्वाधिक दूध देने वाली नस्ल है, मतलब कि सर्वाधिक दूध देने वाली बकरी की नस्ल है और सर्वश्रेष्ठ नस्ल है। मान लो ऐसे मान लो सबसे ज़्यादा दूध देती है तो सबको अच्छी लगती है, तो उसको क्या बना दिया, सर्वश्रेष्ठ नस्ल बना दिया, ठीक है। ये इसको अलवरी नस्ल भी कहते हैं, तो आपको पता है अलवरी से हो जाएगा, ये अलवर वाले क्षेत्र में पाई जाती है, ठीक है। बहरोड अलवर में पाई जाती है, इसको जखराना के नाम से भी जाना जाता है। अब देखो ये अलवर में का राजस्थान में कहाँ पाई जाती है, बहरोड अलवर में पाई जाती है। अब आपको इसको ट्रिक से याद करना है कि आपको जखराना को ना अलवर से कैसे रिलेट करो, तो जखराना को आप निकालो नखरे, और लवर के क्या होते हैं नखरे होते हैं, सबकी लवर के नखरे होते हैं, लड़कियों के तो नखरे होते ही है, तो लवर के क्या होते हैं नखरे, तो लवर से हो जाएगा अलवर और नखरे से हो जाएगा जखराना। जखराना में अगर आप न कर दो आगे तो नखरे हो जाता है नखरा, नखराना और जखराना सेम रिलेट होता है। आइए अपन नेक्स्ट नस्ल के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट नस्ल है अपनी जमुनापरी नस्ल। अब इसको कैसे ध्यान रखेंगे, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट ये पूछा गया क्वेश्चन है कि बकरी की द्विपरियोजनी नस्ल या फिर बहुपरियोजनीय नस्ल कौन सी, परियोजनीय नस्ल कौन सी है, तो ये जमुनापरी है। इसको द्विपरियोजनी भी कहते हैं और बहुपरियोजनीय भी कहते हैं, क्योंकि ये दूध और मांस दोनों के काम आती है और दूध मांस और बोझा ढोने में भी ये काम आती है, ठीक है। ये सर्वाधिक बोझा ढोने वाली बकरी की नस्ल है, सर्वाधिक बोझा ढोने वाली बकरी की नस्ल है, ये भी एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा गया है। राजस्थान में एक काम पाई जाती है, राजस्थान में हाड़ौती क्षेत्र में पाई जाती है, कोटा बूंदी बारां झालावाड़, ठीक है। अब आप इसको ट्रिक से कैसे ध्यान रखोगे, मानो आपकी एक गर्लफ्रेंड है जिसका नाम है जमुना, क्या है आपकी गर्लफ्रेंड का नाम, जमुना, जमुना है आपकी गर्लफ्रेंड का नाम, ठीक है। आप उसको क्या बोलते हो, भाई तेरी झलक तो दिखाते, और जब गर्लफ्रेंड को क्या बोलते हैं, बाबू बोलते हैं ना, तो आपको अपन आपकी गर्लफ्रेंड है जिसका नाम है जमुना, उसको बोल रहा बाबू झलक दिखला दो, क्या बोलते हैं, बाबू झलक दिखला दो। अब इनसे कौन कौन से जिले निकलेंगे, बाबू से हो जाएगा बारह बूंदी और झालावाड़ और कोटा, बारह बूंदी झालावाड़ और कोटा। तो इस तरीके से आप ध्यान रख सकते हो, ये काम पाई जाती है हाड़ौती क्षेत्र के अंदर पाई जाती है। आइए अपन नेक्स्ट नस्ल के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट नस्ल है अपनी मारवाड़ी नस्ल। अब इसको कैसे ध्यान रखोगे, कोई दिक्कत नहीं है। राजस्थान में सबसे पुरानी नस्ल कौन सी है, मारवाड़ी है। मारवाड़ी आदमी पुराना है, ठीक है, और सबसे ज़्यादा राजस्थान में मारवाड़ी आदमी पाया जाता है, तो ये नस्ल राजस्थान में बकरी बकरी की सर्वाधिक जो नस्लें होती है ना संख्या में ना, वो ये नस्ल पाई जाती है राजस्थान में, कि राजस्थान में बकरियों की सर्वाधिक संख्या इसी नस्ल की है और बकरी की सबसे पुरानी नस्ल भी यही है। अब राजस्थान में एक पाई जाती है मारवाड़ क्षेत्र कौन सा, मारवाड़ी वाली मारवाड़ क्षेत्र। तो राजस्थान के पश्चिमी क्षेत्र में सर्वाधिक रूप से, मतलब कि पूरे पूरा, मतलब कि दो संभाग याद रख लो, बीकानेर या फिर जोधपुर संभाग में पाई जाती है पूरे रूप से, मतलब कि पश्चिमी क्षेत्र। आप पश्चिमी क्षेत्र के हिसाब से ध्यान रखोगे तो ज़्यादा सही रहेगा, पूरे पश्चिमी क्षेत्र में वाली नस्ल पाई जाती है मारवाड़ी नस्ल। आइए अपन नेक्स्ट नस्ल के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट नस्ल है अपनी सिरोही नस्ल, ठीक है। इसका इंपॉर्टेंट है दोस्तों प्रजनन केंद्र। इस नस्ल का प्रजनन केंद्र हजारों बार एग्जाम में पूछा गया कि सिरोही नस्ल का प्रजनन केंद्र का है, और ऑप्शन में सबसे पहला ऑप्शन सिरोही मिलता है, लेकिन सिरोही नस्ल का प्रजनन केंद्र का है रामसर अजमेर में स्थित है। ये आपको रटना है, ये एग्जाम के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है और बार बार पूछा जाता है, तो ठीक है। अब इसको मैं आपको बता दूँ, आपको रामसर अजमेर कैसे ध्यान रखना प्रजनन केंद्र के अंदर, क्योंकि थोड़े अभी थोड़े दिनों तक तो आपको याद रहेगा, आप याद करोगे, लेकिन थोड़े टाइम बाद आदमी भूल जाता है, तो ठीक है। तो आप इसको राजस्थान में सिरोही अजमेर जालोर और उदयपुर वाले क्षेत्र में पाई जाती है। मैं आपको ट्रिक से याद कराता हूँ। सिरोही मानो कि ना अपन ना स्कूल में पढ़ते थे तो क्या बोलते थे सर से अपन, मानो ऐसा बोलते ना जब क्लासरूम के अंदर घुसते थे, मे आई कम इन सर, क्या तो क्या बोलते थे इंग्लिश हिंदी में, सर आ जाऊँ, या फिर इंग्लिश में मैं आई कम इन सर, तो सर आ जाऊँ ये बोलते थे ना अपन, तो सर आ जाऊँ से आपको निकालना सिरोही, आ से अजमेर और जा से जालोर और ऊ से उदयपुर। तो सर आ जाऊँ से आपको ध्यान रखना सिरोही, सिरोही से हो जाएगा, सिरोही नस्ल की बात हो रही है। अजमेर, जालोर और उदयपुर वाले क्षेत्र में ये पाई जाती है और इसके अंदर अजमेर आ गया तो आपको इस तरीके से ध्यान रखना इस नस्ल का प्रजनन केंद्र का है रामसर अजमेर में है। तो सर से हो जाएगा सिरोही और सिरोही नस्ल का प्रजनन केंद्र का है रामसर अजमेर में स्थित है। इस तरीके से आपको इसको ध्यान रखना है, इन वाले क्षेत्रों में ये नस्ल पाई जाती है। आइए अपन नेक्स्ट नस्ल के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट नस्ल है अपनी लोही नस्ल। ये सर्वाधिक मांस देने वाली बकरी की नस्ल है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा गया क्वेश्चन है कि सर्वाधिक मांस देने वाली लोही को आपको पढ़ लेना लाभ, ल से लाभ और ल से लोही। वो लाभ किसका होता है? मांस का होता है, क्योंकि बकरी का मांस ही बिकता है सर्वाधिक रूप से, तो उसका मांस बिकता है तो ये सर्वाधिक मांस देती है, तो इसलिए इससे क्या होता है लोगों को लाभ होता है, लाभ से लोही नस्ल, ठीक है। ये राजस्थान में कहाँ पाई जाती है? राजस्थान में श्री गंगानगर और हनुमानगढ़ आती है, राजस्थान के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में पाई जाती है, ठीक है। अगर आप इसको ट्रिक से ध्यान रखो कि श्री गंगानगर और हनुमानगढ़, तो आपको रामायण का तो पता होगा। रामायण में श्री राम के लिए लहू किसने बहाया था? तो लहू किसने बहाया था? हनुमान जी ने बहाया था। तो ना लहू, लहू श्री हनुमान ने बहाया था। लहू किसने बहाया था? श्री हनुमान ने बहाया था। लहू से तो आपको ध्यान रखना लोही नस्ल की बात हो रही है, श्री से श्री गंगानगर, हनुमान से हनुमानगढ़। तो इन दोनों वाले कहते हैं गंगानगर और हनुमानगढ़ में कौन सी नस्ल पाई जाती है बकरी की? तो लोही नस्ल पाई जाती है। आइए अपन नेक्स्ट नस्ल के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट नस्ल है अपनी शेखावटी नस्ल, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा गया है, क्योंकि ना ये एकमात्र ऐसी नस्ल है जो कि है ना काजरी के एक जोधपुर, काजरी जोधपुर में स्थित है ना, तो क्या वैज्ञानिकों वैज्ञानिकों द्वारा विकसित की गई नस्ल है। और ये एकमात्र ऐसी नस्ल है जिस जिसके कोई सींग नहीं होते या फिर एक सींग इसका होता है, या तो सींग नहीं होते कभी कभार और कभी सींग होते हैं तो एक ही सींग होता है। तो इसको ये कौन सी नस्ल है? ये शेखावटी नस्ल है। ये ये ना काजरी जोधपुर के वैज्ञानिकों द्वारा विकसित की गई, राजस्थान में कहाँ पाई जाती है शेखावटी नस्ल? शेखावटी क्षेत्र में ही पाई जाती है, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको इसके अंदर। तो आपको ऐसा ध्यान रखना है कि ये क्या मार रही थी? शेखी मार रही थी। शेखी मार रही थी तो क्या करना वैज्ञानिकों ने उसकी क्या तोड़ दी, इसके सींग तोड़ दिया। आप इस तरीके से इसको ध्यान रख लेना। और शेखावटी क्षेत्र आपको सबको पता, चूरू शिखर झुंझुनू। आइए अपन दोस्तों अब बकरी से वंश से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं, जैसे भी एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा जाता है। बकरी की संख्या की दृष्टि से राजस्थान का देश में प्रथम स्थान है, ये सबको पता होगा। बकरी की संख्या की दृष्टि से राजस्थान का देश में प्रथम स्थान है। पूरे भारत के 16 प्रतिशत मतलब कि लगभग 16 प्रतिशत बकरियां राजस्थान के अंदर पाई जाती है। और राजस्थान में कुल पशुधन मतलब कि भैंस, गाय, भेड़, बकरी, ऊंट, गाय, गधे, मतलब इन सब में सर्वाधिक पशुधन किसका है? बकरी का ही है। मतलब कि राजस्थान के, के अंदर 100 प्रतिशत पशुधन है, जिसका सैंतीस पॉइंट अट्ठावन प्रतिशत तो क्या है? बकरियां ही है। तो राजस्थान में सबसे बड़ा पशुधन किसका है? बकरी का, सैंतीस पॉइंट अट्ठावन प्रतिशत। ठीक है, नागौर का वरुण गाँव, जिसकी जो बकरी है वो पूरे भारत में प्रसिद्ध है, मतलब नागौर के वरुण गाँव की बकरियाँ पूरे भारत में प्रसिद्ध। और अपन इससे पहले पढ़ा था कि नागौर के क्या बैल भी, नागौर के बैल भी पूरे भारत में प्रसिद्ध है। नागौर के बैल भी अपनी कदकाठी के लिए, मजबूत कटकाठी के लिए फेमस है पूरे भारत में। और नागौर के वरुण गांव की बकरियां भी पूरे भारत में फेमस है। और बकरी के मांस को क्या कहते हैं? चेवण कहते हैं।
हाँ, और ये एग्जाम के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है, बकरी प्रजनन केंद्र एवं चारा विकास केंद्र। इससे पहले अपन ने क्या पढ़ा था, वो तो अविकानगर टोक में पढ़ा था, केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान, वो तो अविकानगर टोक में, लेकिन ये क्या बकरी प्रजनन केंद्र एवं चारा विकास केंद्र तो रामसर अजमेर में है, और रामसर अजमेर में किसका सिरोही नस्ल का प्रजनन केंद्र है। तो आपको ये दोनों बातें याद रखनी है, ठीक है। अब क्या है स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड के सहयोग से बकरी विकास एवं चारा उत्पादन परियोजना, एक परियोजना है जिसका नाम है बकरी विकास एवं चारा उत्पादन परियोजना के अंतर्गत रामसर अजमेर में बकरी प्रजनन फॉर्म भी स्थापित किया गया है। ये भी इंपॉर्टेंट, ये भी ध्यान रख लेना, इसके अंदर देश का नाम पूछा जा सकता है। और ना सर्वाधिक बकरियाँ आपको बताया, वैसे तो मैं ट्रिक बना चुका हूँ, हर एक पशुधन की सर्वाधिक और न्यूनतम कहाँ पर पाई जाती है, तो अगर आपने नहीं देखा तो देख लेना, मैं ट्रिक क्या इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। सर्वाधिक बकरियाँ तो बाड़मेर, जोधपुर, जैसलमेर और नागौर में पाई जाती है, और न्यूनतम पाई जाती है धौलपुर, कोटा और भरतपुर और बारा वाले क्षेत्रों में पाई जाती है न्यूनतम बकरियां। तो दोस्तों ट्रिक अच्छी लगी होगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना तथा इसी तरीके की वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।